मेरे प्यारे देश्वासियों, नमस्कार, आज 27 दिसंबर है, चार दिन बाद ही 2021 की सुर्वात होने जा रही है, आज की मन की बात एक प्रकार से 2020 की आखरी मन की बात है, अगली मन की बात 2021 में प्रारम होगी साथियों, मेरे सामने आपकी लिखी धेर सारी चिठिया है, माई गौपर जो आप सुझाव भेते हैं, वो भी मेरे सामने है, कितने ही लोगों ने फोन करके अपनी बात बताई हैं, ज्यादातर संदेशों में बीते हुए वर्ष के अनुभव और 2021 से जुड़े संकल्प हैं, कोलापूर से अंजली जी ने लिखा है, कि नए साल पर हम दूसरों को बधाई देते हैं, शुबकामनाई देते हैं, तो इस बार हम एक नया काम करें, क्यों न हम अपने देश को बधाई दे, देश को भी शुबकामनाई दे, अंजली जी, वाकई ही, बहुती अच्छा विचार है, हमारा देश, 2021 में, सबर्ताओं के नए सिखर छुएं, दुनिया में भारत की पहचान और ससकत हो, इसकी कामना से बड़ा और क्या हो सकता है, साथियों, नमो एप पर मुंबे के अभिशेक जी ने, एक मेसेज पोष किया है, उन्होंने लिखा है, कि 2020 ने, जो जो दिखा दिया, जो जो सिखा दिया, वो कभी सोचा ही नहीं था, कोरोना से जुड़ी तमाम बाते उन्होंने लिखी है, इन चिठियों में, इन संदेशों में, मुझे एक बात जो कॉमन नजर आ रही है, खास नजर आ रही है, वो मैं आज आपसे शेयर करना चाहूंगा, अधिकतर पत्रों में लोगों ने देश के सामर्थ, देश वास्यों की सामोहिक शक्ति की भरपूर प्रसंसा की है, जब जनता कर्फी जैसा अभीनवक प्रयोग, पुरे विश्व के के लिए प्रेणा बना, जब ताली थाली बजाकर देश ने, हमारे कॉरोना वार्यस का सम्मान किया था, एक जूरता दिखाई थी, उसे भी कई लोगों ने याद किया है, साथियों, देश के सामान्य से सामन्य मानवी ने इस बड़लाव को महसूस किया है, मैंने देश में आशा का एक अध्भूत प्रभा भी देखा है, चुनोतिया खुब आई, संकड भी अनेक आई, कोरोना के कारण, दुनिया में सप्लाई चेन को लेकर अनेक बाधाएं भी आई, लेकिन हमने हर संकड से नए सबक लिए, देश न नया सामर्ध भी पैदा हुआ, अगर शब्दों में कहना है, तो इस सामर्ध का नाम है आत्मनिर्भरता,